यो व्हाट्स अप गाइस, कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video. तो गाइस यार आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं minecraft. तो ओके गाइस, जैसा कि आप सभी लोग को याद होगा कि लास्ट एपिसोड में हम लोगों ने एक infinite pointed drip stone farm बनाया था, जो कि यार सच्ची में काफी ज्यादा बढ़िया है और इन फ्यूचर वो हमारे बहुत ज्यादा काम आने वाला है। फिलहाल हाँ, आप में से बहुत से लोग बोल रहे थे कि यार आपके पास कोई रूम नहीं है इतने बड़े कासल में, तो आज से अपना रूम मैंने इसकी ऐसे की तस निकल यहाँ से। हाँ, अपने रूम में थोड़ा बहुत खतरा है वो बात अलग है, पर आज से अपना रूम यही है। और एक बार इन दोनों लोग को देखो भाई, इनको मालूम है कि आज इंट्रो यहीं से स्टार्ट होने वाला है और चुपचाप एकदम तमीज पे एकदम पोजीशन पे जाके बैठे हुए हैं, वरना कभी यहां गिरे रहते हैं कभी यहां गिरे रहते हैं। वैसे गाइस अभी ना हमारे साथ एक बहुत बड़े वाला स्कैम हो चुका है। मतलब कि यार हम लोग इतने बड़े वहम में जी रहे थे, हमें कोई आइडिया नहीं है। अपने कासल में आपको पता होगा बहुत ज्यादा मॉब्स स्पॉन होते हैं, हर जगह स्केलेटन्स, क्रीपर्स, ज़ोंबी, स्पाइडर भरे ही रहते हैं। और हमें लगता था कि यहाँ पर इतनी अच्छी खासी रोशनी है तो ये क्यों स्पॉन हो रहे हैं, क्योंकि हमें तो इतना पता है ना कि भाई minecraft में जहाँ पर रोशनी होती है वहाँ पर मॉब्स स्पॉन नहीं होते, बाहर भी इतना उजाला है। तो ये सब कुछ गलत था। हम लोगों ने अपनी गेम में ऑप्टिफाइन डाला था, पर असलियत देखो क्या है। मैंने ब्राइटनेस इसकी फुल कर रखी थी, पर जब मैंने इसकी ब्राइटनेस एकदम नॉर्मल वाली करी जैसी minecraft में होती है, तब मुझे मालूम पड़ा कि अपने कासल में कितना ज्यादा अंधेरा हो चुका है। भाई ये देखो, ये एक असली है, वो बस ब्राइटनेस ज्यादा थी जिस वजह से हमें मालूम नहीं पड़ता था यहाँ पर अंधेरा है। अब सीधी सी बात है, इतना ज्यादा अंधेरा होगा तो यहाँ पर तो ज़ॉम्बीज़ स्पॉन होंगे ही ना। मतलब यार इतना अंधेरा इधर हो सकता है, मैंने बिल्कुल भी इमेजिन नहीं करा था। तो गाइस आज की वाली जो वीडियो है ये बहुत ही ज़्यादा एपिक या फिर कह सकते हो बहुत ही ज़्यादा मजदूरी भर होने वाली है, क्योंकि हम लोग अपने कासल को आज तो पूरा ही डेकोरेट करने वाले हैं। मतलब ये जो पत्थर वत्थर हैं, ऊपर का फ्लोर जो रह रहा था, भाई मैं आपको काम नोट करवाता हूँ कितना हमें करना है। तो सबसे पहले देखो, जो ऊपर के दो रास्ते मैंने शटर लगा के बंद करे हुए हैं ना, ये मैंने इसीलिए बंद करे थे ताकि ज़ॉम्बीज ऊपर वाले फ्लोर से नीचे ना आए, क्योंकि नीचे वैसे इतने भरे रहते हैं, ऊपर से भी आएंगे तो फिर तो एक्सपी फार्म बन जाएगा। तो पहला काम हमें ये करना है कि ऊपर वाले फ्लोर बनाने हैं। दूसरा काम हमें ये करना है कि ना ये जो फालतू एरिया, फालतू नहीं बढ़िया वाला रूम है, यहाँ पर हमें थोड़े कारपेट्स लगाने हैं और बहुत सारे कारपेट लगने वाले हैं। यहाँ भी लगेंगे, बैक साइड में भी लगेंगे, इधर भी कारपेट लगेंगे। और उसके बाद अपना जो काम है वो काम ये है कि अपना जो यार्ड है या फिर आप लोग कह सकते हो अपना जो गार्डन है, यहाँ पर भी हमें बहुत सारी टॉर्चेस लगानी पड़ेगी ताकि इधर का भी अंधेरा खत्म हो और बाहर भी ज़ॉम्बीज़ स्पॉन ना हो। तो हाँ गाइस, अभी ना फिलहाल देखते ही देखते दिन हो चुका है। तो जैसा कि मैंने आप लोग को बताया था कि हमें जितना भी फ्लैट एरिया है, जैसे कि ये पूरा स्टोन ब्रिक्स हो गया, नीचे वाला फ्लोर भी पूरा स्टोन ब्रिक्स से भरा हुआ है उसका फ्लोर, तो हमें इस पूरे के पूरे फ्लोर पे लगाने हैं कारपेट्स। अब कारपेट बनेंगे वूल से और वूल हमें मिलेगी शेप से, और मेरे पास तो एक शीप भी नहीं है ना यार। मतलब पहले कहा यार इतना बड़ा बड़ा फार्म हुआ करता था, उसमें शीप, काउ और हाँ ये दो एनिमल्स ही मैंने पाले हैं आज तक, तो ये हुआ करते थे। नहीं भाई अपने पास पूरी फौज है पांडा की, सबसे रेयर एनिमल हम सबसे ज़्यादा पाले हुए हैं, सबसे ज़्यादा रेयर तो नहीं है बट हाँ बहुत ज़्यादा रेयर है। और अपने पास इतने ज़्यादा हैं कि मैं अगर ऐसे तीन चार को मार दूँ ना तो भी मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये देखो इसकी ऐसी निकल तेरी भैंस की। हाँ तो इनको वैसे मारने पे ना कभी कभार ये देखो बैम्बू मिल जाता है, वही मैं दिखा रहा था। तो हाँ गाइस अभी हमें शीप ढूंढ के लानी है। वैसे ढूंढ के उतरी सामने शीप स्पॉन हो रखा है, वो शीप को लाने के लिए चाहिए होता है वीट, जो कि मेरे पास बिल्कुल भी नहीं है। हाँ तो गाइस आप लोग को क्या लग रहा है कि ये वूल इकट्ठी करने के लिए क्या मैं यहाँ पर अब एक बड़ा सा शीप फार्म बनाने वाला हूँ? ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं बनाने वाला हूँ गाइस अभी एक कारपेट ड्यूपर, जिसमें मुझे बस दो कारपेट लगाने हैं और वहां से हमें अनलिमिटेड कारपेट मिलने वाले हैं। अब दो कारपेट बनाने के लिए भी थोड़ा बहुत वूल चाहिए होगा और मेरे पास वो भी नहीं है। बट हाँ उस ड्यूपर को बनाने के लिए जो जो सामान चाहिए वो मैंने सारा का सारा ले रखा है अपने पास। फिलहाल ये सब पहन लेते हैं। तो हमें स्टिकी पिस्टन चाहिए, एक ही चाहिए, मैंने एक्स्ट्रा ले लिए। थोड़े बहुत slime block, redstone repeater, redstone comparator repeater and redstone dust, बस। और थोड़े बहुत स्टोन ब्रिक्स चाहिए होंगे और कारपेट चाहिए, सीधी सी बात है। तो कारपेट तो मेरे को नहीं मिलने वाला, मुझे अच्छे से मालूम है। मुझे वूल इकट्ठा करना पड़ेगा और वूल इकट्ठा करने के लिए हमें चाहिए आयरन, और आयरन भी अपने यार मेरे पास सब कुछ पड़ा होगा अभी इन अलग। ये देखो यहाँ पर पूरा ब्लॉक पड़ा हुआ है और मैं आयरन ढूंढ रहा हूँ। हाँ तो उसको यहाँ पर डाल के ले लिया मैंने आयरन। इससे हम लोग बना लेते हैं शेयर, तीन चार बना लेंगे क्योंकि फेंकने भी तो होते हैं ना, ये फेंक दिया कुछ काम आ जाएंगे कभी कभार इन फ्यूचर। फिलहाल हाँ जल्दी से हम लोग इसको लेकर चलते हैं किसी शीप के पास। वैसे मैंने अभी तक कलर तो डिसाइड नहीं करा, चलो एक काम करते हैं, चलते चलते डिसाइड करते हैं कि हमें अपने कासल के फ्लोर पे कौन कौन से कलर्स लगाने चाहिए। अब कलर के साथ साथ इसके बाद जो मुझे काम करना है गाइस वो ये है कि जो ऊपर वाले फ्लोर है उनका भी मुझे बेस बनाना पड़ेगा। अपने कासल के ऊपर वाले फ्लोर पे जो रूम बनेंगे, शटर खोलना है, बाहर का गार्डन करना है, बहुत कुछ है। फिलहाल शीप मेरे को वहां पर तो दिखी थी, पर पता नहीं मैं क्यों भाग के इस साइड पर आ गया हूँ यार अपने। ओके सामने मुझे एक पिक दिखा जो कि किसी का, दो पिक दिख गए भाई। आज मुझे शीप भी नहीं मिलने वाली है एक अपने कासल के तो भाई दूर दूर कोई एनिमल नजर ही नहीं आ रहा है। वो देखो पांडा नजर आ रहा है भाई, जो कि ओके वेट मुझे शीप यहाँ पे मिल गई, लेट्स गो. फटाफट से मुझे वूल दे। और पहले मैं क्या करता था, थोड़ा बहुत वूल इकट्ठा करने के लिए भी मैं शीप को मार देता था, पर अभी आज से हम लोग ऐसा नहीं करने वाले ना, ठीक है। निकल यहाँ से, बस तेरी ऐसी की तैसी। हाँ अभी फटाफट से आ, मेरे को एक शीप को और ढूंढना पड़ेगा। थोड़े बहुत और कारपेट मिल जाएंगे तो अपना ऑटोमेटिक जो ड्यूपर है वो भी उतना ही बड़ा बनने वाला। ये अकेला क्या कर रहा है यहाँ पे? तेरे चमचे कहाँ गए बे? रुक जाओ पहले देखते हैं सामान क्या बेच रहा है। पोशन लेके खड़ा हुआ है। ग्रीन डाई, ग्रीन मेरे को ग्रीन, अरे निकल तेरी किस्मत खराब थी। मेरे को अपने ग्रीन कारपेट बनानी नहीं है, मुझे red white and black carpet बनाने हैं। ओके गाइस तो रेड कारपेट के लिए मुझे चाहिए होंगे रेड डाई, और रेड डाई बनेगी रेड फ्लावर्स से। तो यहाँ पर ढेर सारे रेड फ्लावर्स हैं, मैंने कलेक्ट कर लिए हैं। और अभी मुझे सामने की तरफ में एक शीप और नजर आ गई है। भाई शीप तो इतनी ज़्यादा रेयर हो रही है ना भाई, मैं क्या बताऊँ।
इतना आगे तक मैं आ चुका हूँ बट मुझे यहाँ पे शीप दिखने का नाम ही नहीं ले रही है। और जो ब्लैक डाई है जहाँ तक, ओके वेट वेट वेट, इसको भी निकल यहाँ से, इसको भी मैंने यहाँ से कल कल छह वूल बहुत है यार, मुझे नहीं चाहिए और। तो व्हाइट कारपेट का तो जुगाड़ हो जाएगा क्योंकि अपने पास जो नॉर्मल वूल है वो खुद ही व्हाइट है। अभी मुझे चाहिए होगी ब्लैक डाई, और ब्लैक डाई जहां तक मुझे पता है इंक सैक से मिल जाती है, और इंक सैक हमें मिलता है इस स्क्विड को मार के। इधर तेरी ऐसी की तैसी, निकल यहाँ से। वो निशाना कैसे चूका तेरी वजह से मेरा। Let's go, यहाँ से मुझे मिल चुके हैं इंक सैक, बस बहुत है यार अपना। अब अनलिमिटेड कारपेट हमें ज़िंदगी भर के लिए मिलते रहेंगे, हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। बस एक छोटी सी मशीन बनानी है जो कि मैं अभी बनाने जा रहा हूँ, और उस मशीन की थोड़ी सी लुक अच्छी करने के लिए हम लोग उसमें लगाने वाले हैं स्टोन ब्रिक्स। और मैं, मेरे पास इलाइटर वगैरह सब कुछ है, रॉकेट रॉकेट नहीं है ओके, तभी मैं पैदल घूम रहा हूँ इतनी देर से, बट हाँ ठीक है। गाइस मॉर्निंग वॉक भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिलहाल अगर आप लोग मेरे को देखोगे ना तो मैं इस पूरे रास्ते को कुछ इस तरीके से उड़ता हुआ कवर करता आया हूँ। ओके तो यहाँ पर तो कोल्ड डला हुआ है, नीचे से मुझे उठा लेने हैं ढेर सारे stone bricks, one two three four, one two three four, बस। तो अभी फटाफट से हम लोग इनको कन्वर्ट कर लेते हैं स्टोन ब्रिक्स में। अपने पास क्राफ्टिंग टेबल नहीं है वरना ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाते हैं, मतलब कि हमें उठा उठा के रखना पड़ रहा है, बस उसी में थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम जा रहा है। तो हाँ अभी काफ़ी सारे स्टोन ब्रिक्स हमें मिल चुके हैं, यानी कि फार्म बनाने का जो मटेरियल था वो हमें सारा मिल चुका है, बिल्डिंग मटेरियल। बट अभी हमें डिसाइड करनी है एक लोकेशन। ये फार्म काफ़ी ज़्यादा छोटा होने वाला है बट बहुत तेज काम करेगा, इस फार्म में कोई कमी नहीं आने वाली। वैसे एक एक छोटी सी कमी की मैंने यहाँ पर चेस्ट और हॉपर वगैरह तो कुछ लिया ही नहीं, तो जितना भी कारपेट आएगा वो सारा इधर कहीं कलेक्ट नहीं होने वाला। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर लगी तो है ना ये चेस्ट किसी का, मेरी एंडर चेस्ट में कुछ पड़ा है क्या? इसमें कभी कभार होता है सामान, चलो कोई नहीं एकदम एंड में ला के लगा देंगे। और इसके अंदर भाई साहब कितना सारा कैल्प इकट्ठा हो गया। अगर अभी मैं इससे कैल्प ब्लॉक बनाता हूँ और इसको ले जाकर यहाँ पर स्मेल्टिंग के लिए डाल दूंगा ना, तो भाई ये काफ़ी ज़्यादा टाइम के लिए काम करेगा एकदम मस्त तरीके से। तो हम लोग हम लोग अपना फार्म जो है यहीं पर बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले ना गाइस हमें यहाँ पर क्या करना है, एक नॉर्मल सा एक बेस बनाना है, ठीक है। जैसे वन टू थ्री फोर कुछ इस तरीके का मान लो मैंने बना दिया। तो यहाँ पर भी हमें एक ऐसा सेटअप करना है कि अगर एक मशीन चले तो वो बार बार ही ना, मतलब मैं आपको दिखाता हूँ, रिपीट होके चले, जैसे अपने ऑब्जर्वर से चलती है। तो ये काम मैं ऑब्जर्वर से भी कर सकता था, उससे भी काफ़ी ज़्यादा सिंपल रहता, बट इससे भी उतना ही सिंपल है। तो यहाँ पर मेरे को ये लेना है रिपीटर, इसको लगाना है यहाँ पे, इधर से रेड स्टोन डस्ट का कनेक्शन इस तरीके से डालना है एंड यहाँ पर इसको वापस से रिपीट कर देना है। अब इसके बाद मुझे यहाँ पर लगाना है एक लीवर जो कि मेरे पास नहीं है। तो चलो यार कोई नहीं, एक बारी कासल में चलते हैं और इंपॉर्टेंट सामान सारा लेकर आते हैं। ओके गाइस, तो अभी मैंने लीवर क्राफ्ट कर लिया है। फटाफट से हम लोग एक क्राफ्टिंग टेबल भी यहाँ पे क्राफ्ट कर लेते हैं और कुछ चेस्ट भी हम लोग यहाँ पे बना लेते हैं। तो यहाँ पर दो चेस्ट मेरे हिसाब से बहुत रहेगी, इतनी भी ज़्यादा जरूरत हमें नहीं पड़ने वाली है कारपेट की। वैसे कुछ कह नहीं सकते यार, मतलब पूरे का पूरा कासल भरना है वो भी अलग अलग पैटर्न में, तो जरूरत पड़ भी सकती है। तो चलो यार फटाफट से भी मेरे पास जितने भी फ्लावर्स हैं इसके भी मेरे को कलर मीन्स इसकी डाई बनानी है, जिससे कि हम लोग कारपेट के कलर चेंज कर पाएंगे। तो काम हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं, बट जैसा कि मैंने बताया कि सबसे पहले हम लोग उस फार्म का ना सेटअप करके एक छोटा सा टेस्ट रन करेंगे, ठीक, कि वो ढंग से काम भी करेगा या फिर नहीं। तो यहाँ पर मैंने एक लगाया लीवर, लीवर से करंट नहीं जाएगा क्योंकि यहाँ पे रेड स्टोन डस्ट नहीं है।
तो ये रखी रेडस्टोन डस्ट और ये भी करंट यहाँ पर पास होना स्टार्ट हो गया है। पर इसके अंदर है एक छोटी सी प्रॉब्लम, अभी मैं इसे भेज के देखता हूँ। ओके तो अभी आप लोग देख रहे हो ना ये कैसे फ्लिकर होने लग गया है, मतलब कि ब्लिप ऐसे कुछ कहते हैं इसे, वो करने लग गया है, ठीक है। अब मतलब ये ना हर एक सेकंड का गैप दे दे के करंट पास करेगा। अब मुझे यहाँ पर लगाना है स्टिकी पिस्टन, कुछ वेट एक एक ब्लॉक ऊपर लगाना चाहिए मेरे हिसाब से यहाँ पे। ओके तो एक ब्लॉक ऊपर, क्योंकि अगर ये ज़मीन से टच रहेगा ना तो फिर ब्लॉक्स खिसकेंगे नहीं, तो इसको भी ऑन करता हूँ। बट स्टिकी, यहाँ पर एक प्रॉब्लम है, ये स्टिकी पिस्टन में करंट नहीं भेज रहा है। हाँ तो गाइस देखो सीधी सी बात है, ऊपर करंट वो नहीं भेज पाएगा, तो पहले मुझे इसको तोड़ना पड़ेगा। और ये जो सेटअप है मुझे इसको एक ब्लॉक ऊपर शिफ्ट करना होगा, ठीक है। तो ये सारा तोड़ के दोबारा से बना देते हैं। ओके तो इस बारी मैं इसका फेस रखने वाला हूँ इस साइड पे, तो वन टू दो ब्लॉक ऊपर कर देते हैं, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। एंड यहाँ पर मुझे कुछ इस तरीके से इन ब्लॉक्स को लगा देना है। सो सबसे पहले हमने लगाया था कॉम्परेटर, ठीक। तो ये मैंने लगाया कॉम्परेटर इस साइड पे, इसको हमने कर दिया ऑन। उसके आगे हमने लगाई थी रेड स्टोन डस्ट कुछ इस तरीके से टर्न देने के लिए, और वो जो टर्न है वो इस तरफ में ही गया था, बट यहाँ पर लगा था अपना रिपीटर, रेड स्टोन रिपीटर कुछ इस तरीके से। फिर उसके बाद रेड स्टोन रिपीटर जो है घूम के वापस से करंट अपना देने लग गया था इसमें। एंड अभी मुझे इन सब को ऑफ कर देना है, वन, और मेरे को यहाँ पर एक और रेड स्टोन डस्ट लगानी चाहिए ऊपर कुछ इस तरीके से। एंड अभी नीचे लगाना है लीवर, और अपना काम गाइस इस बारी हो गया। बस एक बारी और टेस्ट रन करते हैं, लेट्स गो। अभी ये एकदम मस्त काम करने वाला है। स्टिकी पिस्टन हम लोग यहाँ पे लगा देते हैं, ये लगाया, अब एक बारी ऑन करके देखते हैं, ठीक है। तो अपना फार्म एकदम मस्त काम अभी करने वाला है। तो बस समझ लो बन गया ये, बहुत ज़्यादा ही सिंपल है यार। कॉम्परेटर का ड्यूपर, मतलब ओ सॉरी कारपेट का ड्यूपर बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो अभी बस मुझे यहाँ पर लगानी है स्लाइम, वन टू तो थ्री। इस पे जंप करना काफी अजीब हो रहा है। आ, भाई ये कैसा सा जंप मार रहा है, देखो स्प्रिंग की तरह हो रहा है ये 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 जैसे मिक्की माउस में होता था। ओके ठीक है, बस बहुत है इतना मेरे हिसाब से। शायद ये सबको आगे पीछे, वैसे इसकी मैक्स रेंज सेवन होती है, बट अप डाउन में भी हाँ ये एकदम ओके है, कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं आने वाली। ये आगे हो गया है, बट जब ये दोबारा होगा तो इसे अपने साथ खींच लेगा। तो अभी हमें अब बारी हमें कौन कौन से कारपेट ड्यूप करने हैं वो बनाने की। तो यहाँ पर हम लोग रखते हैं क्राफ्टिंग टेबल। तो हम लोग लेकर आए थे रेड फ्लावर, तो रेड फ्लावर से बन गई रेड डाई, एंड हम लोग ये लेकर आए थे इंक सैक, इंक सैक से बन गई ब्लैक डाई, और और बस वाइट कारपेट तो अपने पास है ही। तो अभी मुझे यहाँ पर कारपेट्स बना लेने, वेट का, कारपेट यार मेरे को बनाए में कितना टाइम हो रहा है। हाँ चाहिए रेसिपी है, ठीक है। थ्री कारपेट यहाँ पर बन चुके हैं और यहाँ पर टोटल नाइन कारपेट्स हो गए, इसे फेंको भाड़ में जाए। तो अभी हमें अपनी वूल का कलर चेंज करना होगा, क्योंकि जिस कलर की वूल होगी उसी कलर के हमें कारपेट मिलने वाले हैं। तो हमें ब्लैक, रेड और व्हाइट चाहिए, ठीक। तो यहाँ पर मैं डालता हूँ, यहाँ पर दो इंक सैक और दो दो ब्लैक डाई डाल दी और दो ब्लैक वूल मैंने कलेक्ट कर लिया है। और अभी मेरे को चाहिए थोड़ी सी रेड वूल, तो यहाँ पर दो रेड वूल भी हम लोग कलेक्ट कर लेते हैं, बहुत है।
तो ये मैंने बना लिया, यहाँ पर व्हाइट कारपेट हो गए तीन। उसके बाद मुझे बनाने हैं अपनी ब्लैक वुल कहाँ गई, ये रहे। अब ब्लैक कारपेट हो गए तीन और उसके बाद मुझे बनाने हैं रेड कारपेट, वो भी तीन पीस। ठीक, तो इतना काम अपना हो चुका है। अब इन तीनों कारपेट को मैं अपने हाथ में, ओ तेरी भैंस के अंधेरा हो गया, रुक जाओ, अगल बगल में टॉर्च लगा देता हूँ ताकि यहाँ पर जहाँ थोड़ी बहुत रोशनी रहे एटलीस्ट, क्योंकि मैंने ब्राइटनेस एकदम जीरो कर डाली है। अब अब मैं एकदम सही तरीके से खेलने वाला हूँ, क्योंकि अंदाज़ा ही नहीं था कि मुझे कुछ ऐसा दिखता होगा भाई, ब्राइटनेस जीरो पे ये वर्ल्ड। तो गाइस देखो अभी ना सब कुछ हो गया, बट अभी ना हमें यहाँ पर एक कारपेट लगाना है और कारपेट जो है डायरेक्टली एक स्लाइम के ऊपर नहीं लगता। और एक और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि हर ड्यूपर में काम आती है, वो तो मैं अपने साथ लाना ही भूल गया, और वो है एक डेड कोरल फैन, जो कि मेरे पास बहुत सारे पड़े हैं, उसकी कोई कमी नहीं है। तो एक काम करते हैं, सो भी लेंगे और नेक्स्ट डे हम लोग इसको पूरा कंप्लीट करते हैं। वैसे गाइस कुछ भी कहो भाई, ब्राइटनेस जीरो होने के बाद जो अपना कासल ग्लो हो रहा है ना भाई, वो कसम से मेरे को काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। अगर आप लोग को भी ये व्यू अच्छा लग रहा है ना तो फटाफट से यार इस वीडियो को जाके लाइक करो, वरना तेरी ऐसे इसको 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 बोल रहा था मैं, सॉरी। वैसे गाइस जहां तक मुझे याद है यहीं पे किसी चेस्ट में मैंने डेड कोरल फैन को रखा था, बट अभी वो ओके तो ये पड़े, तो फटाफट से हम लोग इसे यहाँ से कलेक्ट करते हैं। तो इसका जुगाड़ हो चुका है, अब फटाफट से एक बारी सो जाते हैं। ओके गाइस तो अभी मैं फटाफट से सुबह जल्दी सो के उठ चुका हूँ और ये हम लोग पहुंचने वाले हैं अपनी कंस्ट्रक्शन साइट पे, जहां पर काफी ज्यादा मेहनत का काम चल रहा है। Let's go अभी। हाँ तो हम लोग ये डेड कोरल फैन लाए थे, मुझे इसे यहाँ पर लगाना है और देखना भी कैसे मस्त अपने आप ही कलर बदल लेगा। पहले मैं सोचता था यार मैं इसे, ये देखो मैं बोल ही रहा था, मैं पहले सोचता था कि मैं इसे पिंक कलर का लाया था यार, ये कलर कैसे चेंज हो गया, मैं कंफ्यूज हो जाता था, बट अभी मालूम पड़ा कि ऐसी नूबड़ा सा है, कभी भी कलर चेंज कर लेता। ठीक है तो अपना काम हो गया, बस ये इतना सही फार्म है। अब बस मुझे कलेक्ट करने वाला एरिया बनाना है। तो यहाँ पर देखो कारपेट कैसे डबल होते जा रहे हैं, मैंने चार कारपेट लगाए थे और ये बारिश कारपेट के पूरे पूरे स्टैक्स कुछ कुछ सेकंड में ही भरते जाएंगे। तो ये फार्म को ना पूरा कंप्लीट कर देते हैं, कलेक्ट करने वाला एरिया भी यहाँ पर बना देते हैं यार, छोटा सा काम ही तो है। तो उस एरिया को बनाने के लिए मुझे वाटर चाहिए होगा और यहाँ पर इसको मुझको ना यहाँ पर कुछ नहीं लगाना है, क्योंकि अगर इससे कुछ भी टच हुआ ना तो ये स्लाइम को दिक्कत हो जाएगा। तो एक काम करते हैं, इसको ना एक ब्लॉक नीचे हम लोग डिग करके ना थोड़ा सा अच्छा स्पेस दे देते हैं। ओके गाइस तो अभी ना फिलहाल मेरे हिसाब से इतना बहुत है। अब मुझे यहाँ पर ना स्टोन ब्रिक्स लगा देने चाहिए। पहले मैं ऊपर वाले फ्लोर पे लगाने की सोच रहा था, बट बाद में मैंने सोचा कि यार देखो अगर अभी काम कर ही रहे हैं तो थोड़ी सी बढ़िया लुक और आ जाए, क्या दिक्कत है। तो इतना हो चुका है। अभी मुझे यहाँ पर कुछ इस तरीके से और लगाने हैं ब्लॉक्स। और एक चीज़ गाइस मेरे को और ध्यान में रखनी है कि जब कारपेट टूट रहे हैं ना तो वो बाहर जा जाके भी गिर जा रहे हैं, तो मैं इसको चारों साइड से पूरा ब्लॉक कर दूंगा ताकि कारपेट इधर उधर जाके ना गिरे, जितने भी गिरे वो सारे चेस्ट में आके कलेक्ट हो जाए मेरे पास। तो ये क्राफ्टिंग टेबल का काम नहीं, हटाओ इसे। वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ठीक है, अपना काम एकदम यहाँ पे बेस्ट है। तो ये लिए मैंने यहाँ से दो होपर दो चेस्ट। तो मेरे को सबसे पहले यहाँ पर ना चेस्ट रखनी है और चेस्ट मैं कुछ उस साइड से रखने वाला हूँ ताकि मेरे को चेस्ट का फेस एकदम प्रॉपर नजर आए। तो एक यहाँ पे रखी, दूसरी यहाँ पर रख दी मैंने इसके एकदम पीछे ही, और यहाँ पे लगा दिया मैंने हॉपर। अब जितना भी सामान आएगा वो सारा का सारा इसके अंदर जाने वाला है एकदम मस्त तरीके से। पर पानी भी तो आगे बढ़ जाएगा ना, तो पानी को रोकने के लिए मुझे यहाँ पर बनाने पड़ेंगे फेंस, जिनके लिए चाहिए वुड, जो कि मेरे पास नहीं है। बगल में इतने बड़े बड़े पेड़ है और मैं वुड की टेंशन कर रहा हूँ। आओ भाई, तुम्हारा भी काम हो जाता है कभी कभी। तो इसको भी हम लोग रखते हैं यहाँ पे। और <laughs> साइन बोर्ड की रेसिपी, वेट, इसके लिए स्टिक लगता है क्या? हाँ ठीक है, हमको लग रहा था। तो मुझे यहाँ पे बनाने हैं साइन बोर्ड, जितने मैक्स बन सकते हैं। वैसे दो दो बनेंगे बस। ओके नहीं नहीं तीन छह बन गए, वाह। वैसे गाइस बोर्ड लगाने से पहले ना मैं एक काम करता हूँ कि ये जो बॉर्डर है ना इसको भी हम लोग पूरा प्रॉपर कंप्लीट कर देते हैं, उसके बाद ही एक ही बार में एकदम बढ़िया तरीके से लगाएंगे। डन गाइस, अब मुझे यहाँ पर लगाने हैं स्टोन ब्रिक्स। ये हो गया बॉर्डर लेफ्ट साइड का कंप्लीट। अब बारी है राइट साइड की, तो ये वाला बॉर्डर भी हो गया कंप्लीट। और हाँ, यहाँ पर साइन बोर्ड लगाने इसलिए है, मैं ऐसे यहाँ टशन मारने के लिए नहीं लगा रहा हूँ, उसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यूज़ है ताकि पानी ना आगे को ना बढ़े। तो अभी जो पानी है वो अपना आके यहीं पर रुक जाएगा। तो यहाँ पर लगाते हैं इसी होपर के ऊपर। चेस्ट तक पानी नहीं जाना चाहिए वरना वो थोड़ा गंदा लगेगा यार। स्टेयर्स बना लेता हूँ थोड़ी सी, एकदम ना बढ़िया वाली लुक आ जाएगी यार, मतलब उतर के आने में भी, कलेक्ट करने में भी सामान थोड़ा मजा सा आएगा। यहाँ पर भी थोड़ी सी कलाकारी दिखा देनी चाहिए मेरे को। ठीक है गाइस, तो सारा काम एकदम बड़े तरीके से हो चुका है। बारी है यहाँ पे वाटर डालने की, तो एक बारी में वाटर डालता हूँ इधर से, सेकंड टाइम इधर से। अभी सारा का सारा सामान इसके, वेट मैं कहूँ भाई ये क्या हो रहा है। अभी मुझे याद आया कि मेरे बूट्स में फर्स्ट वोकर लगा हुआ है जिसकी वजह से पानी सारा जम जा रहा है। और ये देख रहे हो सामान कहाँ कहाँ जा रहा है। अभी ठीक है, ये तो इसके अंदर आ गया होगा, इसे बाहर फेंको। हाँ तो अभी इसमें से कुछ भी गिरेगा वो सारा सामान इसमें आएगा। बट अभी देखो सीन पता क्या है, यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि कारपेट ना कभी कभार बाहर आके भी हो सकता है गिरे। अबे एक तो आओ, हाँ वो देखो सामने जा जाके गिर रहे हैं, तो ये प्रॉब्लम ना आए इसके लिए मुझे ना यहाँ पर सामने की तरफ में एक वॉल बनानी पड़ेगी कुछ इस तरीके से। One two three four five six. Okay guys, तो सब कुछ एकदम डन हो चुका है। यहाँ पर मैं ना एक आध स्लाइम ब्लॉक और इसलिए लगा दिए क्योंकि शायद से ना मैक्स सेवन ब्लॉक वो आगे पीछे धकेल सकता है, तो क्या पता ये काम कर जाए। तो यहाँ पर मैं ये वाले और रेड वाले कारपेट ज़्यादा यूज़ होने वाले हैं इसलिए लगा देता हूँ। और अभी हम लोग फटाफट से इसे नीचे चल के स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले अभी इसे एक दो ब्लॉक और ऊपर उठाया तो मुझे यहाँ पर वॉल भी थोड़ी सी ऊंची करनी होगी। ओके गाइस, तो इसी के साथ मैंने यहाँ पर ये जो एरिया है पूरा का पूरा कंप्लीट कर दिया है। लेट्स गो, अब हम लोग चलते हैं नीचे और करके देखते हैं इसे स्टार्ट। काम नहीं करा, मुझे लग ही रहा था कि कोई ना कोई छोटी छोटी प्रॉब्लम आएगी। ओके, तो शायद से ये ऐसे नहीं काम करने वाला। तो हाँ गाइस, इसके अंदर ना मैक्स सेवन ब्लॉक्स ही चलने वाले हैं। ठीक है, अभी फटाफट से हम लोग भी नीचे जंप करते हैं। और ये देखो भाई सारा का सारा सामान इसके अंदर आकर कलेक्ट होना शुरू हो गया है और ये डबल चेस्ट को भरने में ना ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला अब। तो गाइस देखो, अब जब तक यहाँ ये कारपेट्स कलेक्ट हो रहे हैं, मैं एक काम करता हूँ, फटाफट से ना यहाँ से स्टोन ब्रिक्स लेके चलता हूँ और अपने कासल के जो ऊपर वाले फ्लोर है ना उनको हम लोग बना के कंप्लीट कर देते हैं फटाफट से। तो स्टोन ब्रिक्स मुझे यहाँ पर किसी, ओके इसके अंदर कॉबल स्टोन है, मुझे नीचे वाली चेस्ट में से निकालने पड़ेंगे ढेर सारे स्टोन। मैं नीचे क्यों गिर जाता हूँ यार। ओके गाइस, तो अभी ना मैंने ढेर सारे स्टोन ब्रिक्स यहाँ से कलेक्ट कर लिए हैं और बाकी जो काम है वो हम लोग नेक्स्ट डे करने वाले हैं। Okay guys, good morning, next day. अब हमें क्या करना है कि ऊपर वाले फ्लोर पर बस ये स्टोन ब्रिक्स ले जाकर लगाने हैं, बट उससे पहले मुझे यहाँ पर इन्हें स्टोन ब्रिक्स बनाना भी तो होगा। तो फटाफट हम लोग यहाँ पर इसे डालते जाते हैं और बना लेते हैं स्टोन ब्रिक्स। ओके, तो ढेर सारे स्टोन ब्रिक्स मैंने यहाँ पर बना लिए हैं। फटाफट से अभी हम लोग चलते हैं ऊपर वाले फ्लोर पर और पता नहीं ना जाने कितने टाइम बाद मैं इस शटर को ओपन करने वाला हूँ। मुझे नहीं पता था कि ये दिन सच्ची में आने वाला है, बट हाँ फाइनली हम लोगों ने ऊपर का रास्ता खोल दिया है। मैं बस इसीलिए नहीं खोल रहा था ताकि यहाँ के जो मॉब्स हैं ना वो नीचे ना आ जाएं। तो ठीक है, अब हमें बस यहाँ का जो पूरा फ्लोर है ना वो कंप्लीट करना है और अपने कासल में इतने सारे रूम्स हो जाएंगे, वो भी बहुत बड़े-बड़े। और सबसे अच्छी चीज़ मेरे को इस चीज़ का ये ध्यान रखना है कि हर रूम में मेरे को डेकोरेशन बराबर करनी है, ठीक है। ओके, तो ये वाला हॉल कंप्लीट हो चुका है, अब बारी है सेकंड हॉल की। तो फटाफट से हम लोग वहां पे भी चलते हैं और मुझे वहां पे जाने के लिए यहाँ से उतरना है नीचे। मतलब यार काफ़ी ज़्यादा सही सही रास्ते तो बने हैं पर मैं इनको कभी यूज़ नहीं करता था, बट हाँ आज से हम लोग इन सभी जगहों को यूज़ करने वाले हैं। इसके गेट खोलता हूँ और यहाँ पर भी one two three four and दोबारा से one two three four. Okay guys let's go. तो यहाँ पर दूसरी वाली साइड भी मैंने पूरी कंप्लीट कर डाली है। अब यहाँ पर मुझे कारपेट्स लगाने हैं, बेड लगाना है और इन दोनों रूम को ना मैं एकदम सेम टू सेम पूरा एक जैसा बनाने वाला हूँ। बट हाँ आज आज के लिए हम लोग फ्लोरिंग करेंगे क्योंकि अभी बहुत सारा काम बाकी है। हमें यहाँ पर लैंटर्न्स भी तो लगाने हैं ना बहुत सारे, ताकि रोशनी हो जाए, क्योंकि मेन काम तो वही है। हमें रियलिटी आज पता चली है कि असलियत में इतना ज़्यादा अंधेरा रहता है, वो ब्राइटनेस की वजह से हमें गलत दिखता है। इसीलिए पहले हम लोग आज अपने कासल की रोशनी बढ़ाने के लिए ना चारों तरफ लैंटर्न रख देंगे भले ही, पर हाँ लैंटर्न रोशनी करनी है बस, हमें पूरे में ब्राइटनेस करनी है ताकि मॉब्स स्पॉन ना हो। और ऐसे लग रहा है पीछे पता नहीं कितनी बड़ी फैक्ट्री हो, ये पूरा भाई होपर की रेंज पार हो गई है भाई। होपर भी डर गया कि यार इतना, इतना सामान कैसे आ रहा है भाई। ओके मैं खुद आगे जाकर इसे कलेक्ट, वो मेरी इन्वेंट्री पूरी भरी हुई है जिस वजह से मैं इसे कलेक्ट नहीं कर पा रहा। वेट, एक यहाँ पर एक छोटा सा गड्ढा बनाते हैं, इसके अंदर फालतू सामान फेंक देते हैं भाई सारा। वो तेरी, मैं फालतू नहीं हूँ, मैं, मैं, मैं खुद कैसे आ गया? ठीक, मैं फिर आ गया। ओके अब फेंकते हैं यहाँ पर जितना भी स्टोन ब्रिक्स है मेरे लिए सब फालतू है। ओके तो सारा का सारा स्टोन ब्रिक्स मैंने नीचे फेंक दिया है। अब हम लोग ये सारा का सारा कारपेट उठा लेते हैं। मेरी इन्वेंट्री एक सेकंड में भर गई, वाओ।
भाई ये बहुत ज़्यादा एपिक है। अब फिलहाल उसको थोड़ा था तो मैं नीचे एक बार ही चले जाता हूँ यार, एक स्टैक ले लेते हैं स्टोन ब्रिक। हाँ माना फालतू है पर इतना भी फालतू नहीं है कि यार सारा ही फेंक देंगे। वैसे गाइस अब अगर मैं यहाँ पर कारपेट लगा रहा हूँ ना तो मुझे एक चीज़ और ध्यान में रखनी होगी, क्योंकि मैं कहीं पर भी ना ये वाटर बकेट से चढ़ने वढ़ने मतलब क्लाइंब के लिए या फिर मैं कहीं पर भी ऐसे पानी छोड़ देता हूँ ना तो कारपेट में क्या सीन होगा कि वो जो पानी है ना वो सारे के सारे कारपेट हटा हटा देगा। तो मुझे भाई उसको थोड़ा बहुत ध्यान में रखना होगा। ओके तो अभी फटाफट से हम लोग अपनी कारपेट निकालते हैं, व्हाइट वाले, ब्लैक वाले एंड रेड वाले। तो इनको यहाँ पर रख लेता हूँ। तो अभी मेरे को इसे ना मैं पैटर्न सोच रहा हूँ, पैटर्न तो मैंने कुछ सोचा ही नहीं। पैटर्न कैसा, चेस वाला पैटर्न देते हैं भाई, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। मतलब एक ऐसे, दूसरा ऐसे, फिर तीसरा आ, मतलब इस इस तरीके से one two three four wait four five six seven, और उसके बगल बगल में हम लोग ऐसे रेड रखेंगे ना। ये मैं टेस्ट कर रहा हूँ अभी, मैं ये रख नहीं रहा हूँ परमानेंट, बट हाँ इसको परमानेंट रख देते हैं यार, ये मेरे को ना थोड़ा मस्त सा लग रहा है। तो फटाफट हम लोग यहाँ पर इसे लगाते हैं। और गाइस कॉर्नर वाली साइड पर ना हम लोग कुछ ऐसा कर सकते हैं कि ये जो सामने से रास्ता आएगा ना उसके बाद से ये जो व्हाइट वाले कारपेट है ना ये कंटिन्यू होंगे कुछ इस तरीके से। तो बाउंड्री के लिए हम लोग यहाँ पे पूरा व्हाइट कारपेट लगाते हैं और उसके अंदर ये वाला पैटर्न करेंगे। Okay guys let's go. White carpet से बाउंड्री मैंने पूरी की पूरी कंप्लीट कर डाली है। यहाँ पर मैं इसको इसे कलेक्ट करना पड़ेगा और वन टू थ्री फोर, ठीक है, इतना काम अपना एकदम मस्त हो चुका है। इसके बाद हम लोग आगे का देखते हैं कैसे कंटिन्यू कराना है। फिलहाल अभी मुझे ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब मुझे यहाँ पर इस पूरे के पूरे एरिया में एक ब्लैक बाउंड्री कर देनी चाहिए। वैसे ब्लैक बाउंड्री भी एक कर देंगे तो वो भी काफ़ी बढ़िया रहेगा। ओके गाइस लेट्स गो। तो अभी फिलहाल यहाँ पर मैंने व्हाइट बाउंड्री के साथ साथ ब्लैक बाउंड्री भी कर दिया है। और एक अपने लिए ना बेस्ट अच्छी चीज़ ये रहेगी कि हम लोग ना इसको आगे कंटिन्यू करवाना चाहे तो करवा सकते हैं। वैसे अगर ये नॉर्मल भी रखें ना तो भी अच्छा लग रहा है, इसमें कुछ भी मेरे को बुरा नहीं लग रहा है, तो इसको भी ऐसे ही रहने देते हैं। अब जो बीच में चेस वाला पैटर्न है ना मुझे इसे पूरा कंप्लीट करना है। ये तो भाई कैसा भी बना दो, इसमें मस्त लगने ही वाला है ये। One two three four five six seven eight. यार मेरे पास ना ब्लैक कारपेट खत्म होने वाले हैं, थोड़े बहुत पीस ही बचे हैं, अगर इतने में हो जाएगा तो काफ़ी बढ़िया है। वैसे कोई टेंशन वाली बात नहीं, मुझे थोड़ा सा बाहर जाना पड़ेगा लेने के लिए, और ये हो चुका है तो कोई कोई दिक्कत नहीं होगा। अब बस मुझे यहाँ पर बीच बीच में रेड वाले जो है इसे फिलअप करते जाना और <laughs> एक के ऊपर एक लग गया, ठीक है। अब मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि इसकी जो लुक है ना वो एक साइड की देखो कितनी मस्त आ रही है। ये भी उतनी अच्छी नहीं लग रही क्योंकि यहाँ पर ना काफ़ी ज़्यादा अंधेरा है। मैं फिलहाल के लिए जैसे कि मान लो यहाँ पर एक टॉर्च लगा देता हूँ, वेट यहाँ पर एक टॉर्च लगाते हैं। अभी भी ज़्यादा रोशनी नहीं हुई भाई, बहुत सारी टॉर्च लगानी पड़ेगी। ओके गाइस लेट्स गो। तो फिलहाल यहाँ पर अपना जो कासल का फ्लोर है वो पूरा कंप्लीट हो चुका है और कसम से मेरे को तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। लग रहा है कि हाँ भाई यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छी खासी डेकोरेशन हुई है। और मैं इस चीज़ को लेकर ना इतनी देर से कंफ्यूज था कि आखिरकार ये जो पाथ बनेगा ना वो मैं कैसा बनाऊंगा, बट अभी मैंने फाइनल डिसीजन ले लिया है कि हम लोग इस पाथ को भी एकदम वही चेस वाली शेप में यहाँ से बना देते हैं। तो इसको इस तरीके से <laughs> मेरे को पता नहीं यार ये थोड़ा एकदम जोकर वाली फील ना आ गई हो, बट ठीक लग रहा है यार, बुरा नहीं लग रहा। ओके गाइस लेट्स गो। तो फाइनली जो ग्राउंड फ्लोर है वो मैंने पूरा कंप्लीट कर दिया इन कारपेट को चेस्ट पैटर्न में लगा के, और ये जो ब्लैक वाली बाउंड्री थी इसे मैंने रिमूव कर दिया है क्योंकि जब बाद में सब कुछ बना ना तो उसके बाद वो थोड़ी अजीब सी लगने लग गई थी। तो सेम टू सेम मुझे इसे इस साइड पे भी करना है, ऊपर वाले फ्लोर पे भी करना है, दोनों के दोनों। तो उसके लिए मुझे और कारपेट्स लेकर आने पड़ेंगे। तो फटाफट से सारा काम निपटाते हैं। ओके गाइस लेट्स गो। अभी ना फिलहाल यहाँ पे मैंने कारपेट लगा के ऊपर वाला फ्लोर भी जो है कंप्लीट कर दिया है। और एक बार ही आप लोग ध्यान से देखो इसकी जो लुक है कितनी ज्यादा बढ़िया लग रही है। और इसकी जो थीम है ना, ना मैंने नीचे वाले फ्लोर से थोड़ी बहुत डिफरेंट रखी है। वहां नीचे व्हाइट बाउंड्री थी और यहाँ पर ऊपर रेड बाउंड्री है और पूरी चेस्ट थीम है। और सेम टू सेम मैंने सामने वाली साइड पे भी कर दिया है। और एक बारी मैं आपको नीचे चलकर दिखा देता हूँ कि पहले एक ऐसा था। तो पूरा कासल इस टाइम पे पूरे का पूरे कासल में कारपेट लग चुका है। मैंने यहाँ पर ना बैक साइड में नहीं लगाया और यहाँ पर मेरे को ना यहाँ पर कारपेट लगाने का मन भी नहीं कर रहा क्योंकि ये जगह ना इसकी आदत हो चुकी है भाई, ये कुछ इस टाइप की एकदम मस्त बनी पड़ी है, इसको ऐसे ही रहने देते हैं। फ्रंट साइड हमने एकदम बढ़िया तरीके की भैंस यहाँ यहाँ क्या कर रहा है भाई तू? यहाँ पर बगल में कैट बैठी हुई है, शायद उससे डर के ना ये यहाँ पर कुछ इस तरीके से छुप रहा होगा। फिलहाल हाँ सब कुछ एकदम मस्त रेडी हो चुका है। अभी ना गाइस मुझे जाना है अपने विलेजर्स के पास लैंटर्न खरीदने के लिए। एमरल्ड की मेरे को जरूरत नहीं है क्योंकि एमरल्ड वहीं पर पड़े हुए हैं, तो मुझे लैंटर्न खरीदनी है और चेन बनानी है। चेन से ना हम लोग यहाँ पर काफ़ी सारी लैंटर्न हैंग करने वाले हैं। वो तेरी भाई साहब ये अंधेरा खत्म करना पड़ेगा भाई, वरना प्रॉब्लम होगी। तो हाँ इस एरिया पर हम लोग ना कुछ इस तरीके से चेन लगा के लैंटर्न हैंग करेंगे। और चेन की रेसिपी के लिए हमें चाहिए होंगे नगेट्स और आयरन इंगेट, जो कि शायद मेरे पास पड़े होंगे। तो यहाँ पर ढेर सारे आयरन इंगेट्स पड़े हैं, बट यार हमें और आयरन, ओके तो यहाँ पर भरे पड़े हैं भाई आयरन इंगेट एकदम दबा के। तो गाइस अभी ना हम लोग ढेर सारे आयरन नगेट्स यहाँ पर बना लेते हैं। अपनी इन्वेंट्री में ज्यादा स्पेस भी तो नहीं बचा है। ओके गाइस तो मैंने काफी सारे आयरन नगेट्स बना लिए हैं। तो अभी मुझे इन आयरन नगेट्स को ऊपर रखना है, नीचे रखना है और बीच में रखना है ये अपने आयरन इंगेट्स। और यहाँ पर हम लोग बना लेते हैं ढेर सारी चेन। अपनी इन्वेंट्री में बिल्कुल स्पेस ही नहीं बचा है। ओके वैसे गाइस अभी ना फिलहाल एक छोटी सी प्रॉब्लम हो गई है। मैंने जितनी भी चेन क्राफ्ट करी थी ना ये सारी की सारी अभी वेस्ट जाने वाली है, क्योंकि एक बार ही ना आप लोग इस तरफ में ध्यान से देखो, जहां जहां पे भी रेड कारपेट थे ना मैंने उनको हटा दिया और उनके नीचे वाला ब्लॉक भी तोड़ दिया है, क्योंकि मेरे दिमाग में काफी ज्यादा बढ़िया आइडिया आ गया है इस कमरे को ब्राइट करने के लिए, ताकि यहाँ पर मॉब्स स्पॉन ना हो। तो पहले मैंने सोचा था कि हम लोग चेन के थ्रू लैंटर्न को हैंग करके लगाएंगे, बट उससे क्या होगा थोड़ी सी ना लुक एकदम अजीब सी हो जाएगी और पूरा का पूरा रूम उससे भर जाएगा, बिल्कुल स्पेस नहीं बचेगा। बट अभी जो मेरे पास आइडिया है वो ये है कि जितने भी मैंने गड्ढे करे हैं ना इन सब के बीच में मैं लैंटर्न या फिर टॉर्च लगा देता हूँ। अब देखो इन इसको मैं कारपेट से ढकूंगा ना तो ये एरिया पूरा ग्लो भी रहेगा। और वेट यहाँ पर तो लगाया नहीं, हाँ तो इसको यहाँ पर रखते हैं। अब देखो ये एरिया ग्लो भी है और ऐसा लग भी नहीं रहा कि हमने रोशनी करने के लिए कोई अलग से आइटम यहाँ पे लगा रखा है। तो ये मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा बेटर है। तो यहाँ पर मैं टॉर्च या फिर लैंटर्न कुछ भी लगा सकता हूँ। वैसे मैं लैंटर्न लाया था तो पहले लैंटर्न लगा देते हैं, बाद में टॉर्च भी लगा देंगे। ओके गाइस, तो अभी ना फिलहाल यहाँ पे मैंने पूरे के पूरे ब्लॉक्स में अच्छे से टॉर्च फिल कर दिया है। तीन चार ब्लॉक और रह गए हैं और शायद से अभी सब कुछ हो चुके हैं। अब देखो भाई रूम में काफ़ी ज़्यादा अच्छी खासी ब्राइटनेस आ गई है। अब हम लोग इसको ना यहाँ पर ये कारपेट लगा के पूरा कवर कर देते हैं ताकि पता भी ना चले कि आखिरकार हमने यहाँ पर ब्राइटनेस करी कैसे। ओके गाइस, तो कारपेट से मैंने सारा का सारा एरिया एकदम अच्छे से कवर कर दिया है। और अब आप लोग एक बारी रूम ध्यान से देखो, वेट इस साइड पर तीन चार एरिया रह गए थे, इस पर भी हम लोग यहाँ पर अच्छे से ब्लॉक लगा देते हैं। और शायद यहाँ पर तो मैंने टॉर्च, ओके ये भी रह गया था यानी। ओके गाइस, तो अभी ना फिलहाल मैंने अच्छे से यहाँ पे कारपेट से इन सभी टॉर्चेस को ढक दिया है। और अब आप लोग एक बारी ध्यान से देखो कि ये रूम कैसा था, मतलब एकदम अंधेरा सा हो रखा था और अभी चारों तरफ एकदम बढ़िया वाली रोशनी हो चुकी है, वो भी बिना टॉर्च लगाए। तो अब शायद से यहाँ पर कोई भी ज़ॉम्बीज़ वगैरह स्पॉन नहीं होंगे। मेरे पास कुछ ना एक्स्ट्रा लैंटर्न है जो कि मैंने बाहर बचाने के लिए यहाँ पर नहीं लगाई, टॉर्चेस लगा दी। तो इसको मैं एक काम करता हूँ ना, यहाँ पे रख देता हूँ ताकि ऊपर की तरफ में जो डार्कनेस आ रही है ना हल्की फुल्की, वो चले जाए। और मुझे नहीं लगता कि अभी इससे कोई प्रॉब्लम आने वाली है। यहाँ पर भी हम लोग रख देते हैं। ओ वाह, ये तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो चुकी है, यहाँ भी और यहाँ भी, और एक यहाँ पर तो है ही ऑलरेडी, तो ठीक है। काफ़ी ज़्यादा अब तो <laughs> और भी ज़्यादा ब्राइट हो गया रूम। अब बारी है, ओ भाई अब आप लोग एक बारी कंपैरिजन कर सकते हो, मतलब दोनों रूम में चल तेरी, हाँ तो ये वाला रूम देखो कैसा था। हाँ उस वाले रूम में थोड़ी बहुत लैंटर्न्स लगे थे, बट फिर भी वो रूम भी ये होने से पहले कुछ ऐसा ही दिखता था। बट अभी देखो यार कितना ज़्यादा बढ़िया हो चुका है। तो डेकोरेशन इस बार जो हुई है ना कासल की, वो काफ़ी ज़्यादा नेक्स्ट लेवल हुई है और अच्छी सी लुक भी आ रही है एक। बाकी हाँ यहाँ पर भी मेरे को रोशनी करनी है, पर मैं यहाँ पर कारपेट वाले ट्रिक नहीं लगाऊंगा। मैं सोच रहा हूँ कि हम लोग ना यहाँ पर सी लैंटर्न लगाते हैं, कुछ इस टाइप से करेंगे। बट अब बारी है लेफ्ट साइड की, तो फटाफट से इसे भी कंप्लीट करते हैं। ओके गाइस लेट्स गो। तो फाइनली मैंने अपनी कासल के जो रूम का ग्राउंड है वहां पर कारपेट के नीचे लैंटर्न लगा के रूम में अच्छी खासी ब्राइटनेस कर दिया है। और अभी बारी है इस मेन एरिया को थोड़ा बहुत ब्राइट करने की, क्योंकि यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा अंधेरा है, तो मॉब्स यहाँ पे भी स्पॉन होते रहेंगे। बट हाँ अभी मैंने ढेर सारे स्टोन ब्रिक्स कलेक्ट कर लिए और मैंने कुछ यहाँ पे स्प्रूस फेंस बनाए हैं, क्योंकि अभी ना मैं बाहर पर ज़्यादा काम करने वाला हूँ, क्योंकि कासल के अंदर से ज़्यादा ना बाहर मॉब्स स्पॉन होते हैं। तो सबसे पहले ना गाइस मुझे यहाँ पर बनाने हैं स्लैब्स। तो यहाँ पर ढेर सारे स्टोन ब्रिक्स रखे और स्लैब्स बन चुके हैं खूब सारे, और अपनी इन्वेंट्री का स्पेस ही खत्म हो गया। वाह, तो मैं मैं ये फैक के से कलेक्ट करता हूँ यहाँ पर। और अभी इन स्लैब से गाइस बनने वाला है, मैं आपको दिखाता हूँ, काफ़ी काफ़ी एपिक चीज़ बनने वाली है। और वो है, वेट, ओ सॉरी सॉरी ऐसे बनता है वो। हाँ तो हमें बनाने हैं चीजल स्टोन ब्रिक्स, तो ये काफ़ी ज़्यादा मस्त रहेंगे। तो अभी ना मैं अपने कासल के गार्डन में ढेर सारे पोल बनाऊंगा और पोल में हम लोग नीचे ये रखेंगे। तो थोड़े से और मैं यहाँ पे ये बना लेता हूँ। Let's go. मेरे हिसाब से इतने बहुत है, फेंस अपने पास है ही, चेन भी है। और अभी के अभी चल के ना सारा काम निपटा देते हैं। रात है तो हमें आइडिया लगते रहेगा कि हम जो लैंप या फिर अपना एक पोल बना रहे हैं लाइट के लिए वो अच्छा दिख रहा है या फिर अच्छा काम कर रहा है या नहीं कर रहा। तो मेरा जो आइडिया वो कुछ इस बारिश, अपने कासल में बारिश ना हो ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। तो यहाँ पर मैं कुछ इस तरीके से रखने वाला हूँ और इसके ऊपर हमको वॉल, वेट मैं भी ना दो वॉल बना के लाता हूँ। ओके गाइस, तो वॉल बनाने के लिए मुझे स्टोन ब्रिक्स को कुछ इस तरीके से यहाँ पे रखना है और अभी यहाँ पर बन चुके हैं सिक्सटी वॉल्स और मेरे हिसाब से इतनी बहुत है क्योंकि मैं इतने भी ज़्यादा लैंप्स नहीं बनाने वाला हूँ। वैसे लैंप नहीं, उसे लाइट पॉल कहेंगे। हट निकल यहाँ से। ओके तो जो जो चीज़ें चाहिए बनाने के लिए वो सारी की सारी ना एक ही रो में रख लेता हूँ। ओ तेरी शवल क्यों फेंक रहा हूँ मैं, वेट हाँ अब ठीक है। तो ओके गाइस, अभी ना फिलहाल जो जो सामान मुझे यहाँ पे लैंप बनाने के लिए चाहिए वो मैंने सारा का सारा एकदम मस्त तरीके से एक ही रो में रख लिया है। तो सबसे पहले ना गाइस मुझे यहाँ पे लगाने हैं चीज़ स्टोन ब्रिक्स, तो सेम टू सेम इस तरफ में भी लगाते हैं। तो मैं हर कॉर्नर में एक एक लैंप बनाने वाला हूँ। तो पहले मैं आप लोग को ना एक लैंप बना के दिखा देता हूँ। वैसे मेरे को खुद भी देखना है कि आखिरकार जो मैंने सोचा है उसके लुक कैसे आने वाले है। फिलहाल कुछ इस टाइप का मैंने पहले भी एक बारी बना रखा है, तो एक बारी दोबारा से बनाकर देखते हैं। तो यहाँ पर मुझे पहले थोड़ा सा ऊपर चढ़ना है क्योंकि यहाँ पर लगाना है एक फेंस और फेंस के ऊपर दोबारा से फेंस लगाना है और यहाँ पर दो फेंसेस मुझे इस तरीके से लगा देने हैं। और यहाँ पर भी चेन मुझे कुछ इस तरीके से लगानी है एंड यहाँ पे इस तरीके से, फिर उसके बाद यहाँ लगानी है लैंटर्न और यहाँ लगानी है लैंटर्न। अब मैं इसको एक बारी तोड़ के ना देखता हूँ कि आखिरकार ये जो लैंप है ये रोशनी तो देखो यार कर रहा है, बहुत अच्छी खासी रोशनी कर रहा है। और अगर शेप वाइज देखा जाए ना तो ये ठीक है। मैं पता है क्या चाह रहा हूँ कि ये ना रोड की तरफ में इसका जो ऊपर वाला फेस है ना ये ना आए, क्योंकि जब हम लोग जाएंगे तो हमसे कुछ इस तरीके से टकराएगा तो जो कि काफ़ी ज़्यादा बेकार डिस्टर्बेंस वाला हो जाएगा ना, तो वो चीज़ नहीं चाहिए। तो अभी फटाफट से हम लोग सेम टू सेम कुछ इस साइड भी करते हैं। एक यहाँ लगाना है, दूसरा यहाँ लगाना है, फिर नीचे मेरे को लगानी है चेन, चेन और यहाँ लगाना है लैंटर्न और लैंटर्न। तो मैं इसे थोड़ा सा ना हैंग करना चाह रहा हूँ, तो थोड़ा ना लटकता हुआ फील आए। ओके तो काफ़ी सही लग रहा है यार मेरे को यहाँ पर। अभी ना मैं हर कॉर्नर में जित मैं यार ये अलग ही परेशान कर रहे हैं स्केलेटन्स। तो हाँ गाइस, मैं ये कह रहा हूँ कि अभी ना यहाँ पर जितने भी कॉर्नर है ना, हर एक कॉर्नर में हम लोग इस पोल को बना देते हैं ताकि पूरा का पूरा गार्डनर गार्डन ब्राइट हो जाए और चारों तरफ कोई भी मेरे को ज़ॉम्बी अभी नजर भी ना आए। तो गाइस देखो अभी ना फिलहाल मैंने हर एक कॉर्नर में चीजल स्टोन ब्रिक्स लगा दिए हैं ताकि मुझे याद रहे कि मुझे यहाँ पर एक लैंप बनाना है। तो अभी फटाफट से हम लोग आगे का काम कंटिन्यू करते हैं। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पर लगानी है वॉल। वॉल के बाद मुझे थोड़ा सा पीछे ऊपर चढ़ने के लिए एक ब्लॉक लगाना है। ओ वाह, चैन के ऊपर भी हम लोग इस तरीके से क्लाइंब कर सकते हैं, ये नहीं मालूम था मुझे। तो हाँ, कासल में बारिश ना हो ऐसा पॉसिबल नहीं है, तो बारिश स्टार्ट हो गया, अंधेरा हो चुका है। वैसे अच्छी बात है, अंधेरा रहेगा ना तो हमें आइडिया भी लगते रहेगा कि जो हम बना उतरी बारिश भी कोई, अरे भाई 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 मैं, मैं, मैं तुम्हारे तुम्हारे चक्कर में गलत बना रहा हूँ इसे, <laughs> मुझे इसे तोड़ना पड़ेगा। एक ब्लॉक ऊपर जाना है ना गाइस, तो पहले इसके ऊपर चढ़ते हैं एंड अभी ये मारी जंप, ये लगाया, अब एकदम परफेक्ट है। तो वन टू सेम टू सेम इस साइड पर भी ये जंप मार के लगा दिया। तो okay guys let's go. Finally यहाँ पर मैंने हर एक पोल पे बढ़िया तरीके से लाइट्स भी लगा दिया है और यहाँ पर एक दो लैंटर्न और रह रही है जो कि मुझे लगानी है। और अब आप लोग देखो अपना जो कासल है वो एकदम फ्रंट से कितना ज़्यादा भर चुका है। पहले एकदम खुला खुला लगता था पर अभी काफ़ी सारी लाइट्स हो गई है तो पूरा एरिया तो ब्राइट हो गया है। बट हाँ जो भी बाउंड्री वाला एरिया आप लोग देख पा रहे हो वो अभी भी काफ़ी ज़्यादा डार्क है। तो मुझे पहले ना वहाँ पर कुछ ना कुछ बिल्ड करना पड़ेगा। तो चलो गाइस आज की वाली वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से वीडियो को जाके लाइक कर देना। और हाँ यार मुझे कॉमेंट्स में जाके जरूर बताना कि आप लोगों को कासल पहले से कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है और ऐसी और भी कौन कौन सी चीज़ें हैं जो कि मुझे अपनी कासल में बनानी चाहिए या फिर डेकोरेशन के लिए चेंज करनी चाहिए। आप लोग मुझे Instagram पे Share जरूर करना। और हाँ यार मुझे कमेंट्स में जाके जरूर बताना कि आपको कासल पहले से कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है और ये भी बताना कि मुझे और भी ऐसी क्या-क्या चीज़ें बनानी चाहिए जिससे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लुक हो जाए। तो आप लोग मुझे Instagram पे मेंशन कर सकते हो। और हाँ जिसने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं करा है, क्या कर रहे हो यार, 20 मिलियन पे बहुत तगड़ा सरप्राइज है minecraft में, तो जाओ Subscribe कर दो। और जिसने अभी तक इंस्टा पे फॉलो नहीं करा है, लेट्स गो एंड आप लोग Discord सर्वर ज्वाइन कर सकते हो, दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो चलो गाइस आज के वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय।